सन 1848 से सन 1856 का Britishkal भारत के इतिहास में महत्वपूर्ण है। भारत का Governor general इस वक्त Lord Dalhousie था, जिसने युद्ध और कूटनीति के माध्यम से भारत पर अपना अधिकार कर लिया था। Lord Dalhousie एक साम्राज्यवादी विचारधारा का व्यक्ति था। इसने युद्ध की दृढ़ निश्चित ब्रिटिश साम्राज्य का विस्तार कर लिया। गोद प्रथा निषेध, गोद प्रथा निषेध इसी के द्वारा लाया गया था। Lord Dalhousie उग्र साम्राज्यवादी था। इसने पंजाब, पिगू तथा सिक्किम को युद्ध के माध्यम से ब्रिटिश साम्राज्य में विलीन कर लिया था। फिर शांतिपूर्ण रूप से अन्य राज्यों को अपने में विलीन करने की कोशिश की थी। जिस नीति के माध्यम से उसने ऐसा करना चाहा, उसे गोद निषेध सिद्धांत कहते हैं। गोद निषेध नीति, इस नीति में जो कंपनी के अधीन था तथा जो कंपनी पर निर्भर था, उस पुत्र को गोद लेने की आज्ञा नहीं देकर उसके राज्य को कंपनी में राज्य में विलीन करने का निर्णय लिया। डलहौजी ने अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए भारतीय राज्य को तीन श्रेणियों में विभक्त किया, जो स्वतंत्र राज, आश्रित राज और अधीनस्थ राज्य के नाम से जाना जाता है। स्वतंत्र राज, स्वतंत्र राज वे राज्य थे जो ब्रिटिश राज के अस्तित्व में आने के पूर्व ही विद्यमान थे, जैसे जयपुर, उदयपुर आदि। आश्रित राज्य, आश्रित राज्य वो थे जो पहले मुगल सम्राट या पेशवा को वार्षिक कर देते थे, किंतु अब ब्रिटिश सरकार को कर देने लगे थे और अंग्रेज़ों के आश्रय और संरक्षण में थे, जैसे नागपुर, ग्वालियर आदि। अधीनस्थ राज्य ये वे राज्य थे जो कंपनी ने बनाया था अथवा जिनको जीतकर ब्रिटिश सरकार ने पुनः स्थापित किया था, जो पूर्ण रूप से अंग्रेज़ों के अधीन थे, जैसे झांसी, सतारा के राज्य। हड़प नीति के कार्यान्वयन, इसमें Lord Dalhousie ने गोद लेने की प्रथा को अमान्य कर दिया था तथा ब्रिटिश साम्राज्य में विलीन कर लिया था। सतारा सन 1848 ईस्वी में यह डलहौजी की हड़प नीति का पहला निशाना था। कंपनी के संचालकों ने डलहौजी को इस कार्य का समर्थन किया, किंतु सतारा का कंपनी के राज्य में सम्मिलित किया जाना सर्वथा सर्वथा अनुचित था, क्योंकि सतारा के राजा ने न ही कंपनी द्वारा निर्मित थे और न ही कंपनी के अधीन थे वे। संबलपुर और जैतपुर सन 1848 में उड़ीसा के संबलपुर राज्य का शासक नारायण सिंह ने निसंतान वे मर गए थे। मृत्यु के बाद वह कोई पुत्र गोद नहीं लिए।
इसलिए इसके बाद इस राज्य का पदभार उनकी रानी ने संभाला, लेकिन Lord Dalhousie ने सिंहासन पर रानी के अधिकार को अस्वीकृत कर दिया और संबलपुर को तथा बुंदेलवाड़ में स्थित जैतपुर को राज्य हड़प नीति के माध्यम से हड़प लिया। झांसी सन अठारह सौ तिरपन में पेशवा ने झांसी के राज्य सन 1817 में पेशवा ने झांसी के राज्य ब्रिटिश कंपनी को दे दिया। कंपनी ने झांसी के राजा रामचंद्र के साथ एक संधि की और वचन दिया कि झांसी के राजा रामचंद्र और उनके उत्तराधिकारियों के अधिकार में वंशानुगत चलेगी। लेकिन सन 1848 में झांसी के राजा गंगाधर राव के निधन के पूर्व ही उन्होंने एक पुत्र गोद लिया था, जिसका नाम दामोदर था और कंपनी ने उन्हें इसकी स्वीकृति भी दी थी। किंतु 20 फरवरी अठारह सौ चौवन ईस्वी को डलहौजी ने यह निर्णय लिया कि झांसी का राजा कोई दत्तक पुत्र नहीं हो सकता। फिर लक्ष्मीबाई ने डलहौजी को 1817 की हुई संधि का याद दिलाया, किंतु डलहौजी नहीं माना और घोषणा कर दी कि झांसी को अपने राज्य में मिलाया जाएगा।